नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं ई सी एस टी टेन ब्रेसिका के आज के दिन के पहले मैच की। टूर्नामेंट का दोस्तों ये कि ये प्लेऑफ मैच है, पहला प्लेऑफ मैच जो यहाँ पे खेला जाएगा team Jinnah Brescia versus team Kings eleven के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर इस मैच की आपको कंप्लीट एनालिसिस करके दूंगा और आपको ये बताऊंगा कि स्मॉल लीग में कौन से प्लेयर बेस्ट रहेंगे, कौन से प्लेयर ग्रैंड लीग में बेस्ट रहेंगे, कौन से प्लेयर्स को कैप्टन और कौन से प्लेयर्स को वाइस कैप्टन आप पिक करके चल सकते हो। तो आपको बस वीडियो को पूरा वॉच करना है, समझना है अच्छे तरीके से, अगर आप लोग इस मैच में कुछ कमाना चाहते हो। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन, कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं सीधा ऐप की ओर, जहां पर आपको लास्ट मैच के स्कोर कार्ड की ओर, जहां पर मैं आपको दोनों ही टीम्स के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बारे में बता देता हूं। तो यहां पर दोनों ही टीम्स एक दूसरे के अगेंस्ट ही अपना पिछला मैच खेल कर आई हैं, जहां पे किंग्स इलेवन की टीम ने ब्रेस्का को तीन विकेट से हरा दिया था। काफ़ी एक कह सकते हो कि अनप्रिडिक्टेबल मैच रहा था, कुछ काफ़ी कुछ अलग आपको इस मैच में देखने को मिला था। तो सबसे पहले बात करते हैं जिन्ना की बैटिंग की, जो कि एक स्ट्रॉन्ग टीम है। तो इनकी ओर से निसार अहमद और फ़हीम नज़ीर ओपन करने आए थे। इनके दोनों ही ओपनर्स दस से ज़्यादा रन नहीं बना पाते और आउट हो जाते हैं, खासकर फ़हीम नज़ीर जो कि अभी तक हर एक मैच में काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, लेकिन इस मैच में छः रन बना के आउट हो जाते हैं। शाहरुख नवाज भी तीन गेंदों पे चार, हसन अहमद इनके कैप्टन दो गेंदों पे जीरो, गुलाम फरीद ने सात गेंदों पे ग्यारह बनाए, रिजवान उद्दीन ने आठ पे बारह, हुसैन ने चार पे दो, अली ने आठ पे चार, हसन अली ने दो पे एक, रुखसर अहमद ने बारह पे नौ और अली रज़ा ने सात गेंदों पे चार रन बनाए। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट और मेन बैट्समैन रहेंगे वो यहाँ पे दोस्तों निसार अहमद रहेंगे, नज़ीर, नवाज, फरीद, ये चार जो है वो इनकी ओर से मस्ट इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे जिनको आप पिक कर सकते हो। वहीं पर अगर मैं बात करूं किंग्स इलेवन की बॉलिंग की, तो इनकी ओर से कुलदीप लाल ने दो विकेट निकाले, वीवो यादव को विकेट मिला, जगमीत सिंह ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की, इन्होंने तीन विकेट निकाले। इसके अलावा जसविंदर और अली नोमान ने पहली बार टूर्नामेंट में बॉलिंग की और इनको भी दो और एक विकेट मिल गए। लेकिन इनके जो मेन बॉलर रहेंगे वो कुलदीप लाल रहेंगे, विभोर यादव, जगमीत सिंह, तो ये तीन जो है वो इनके मेन और कन्फर्म बॉलर रहने वाले हैं। वहीं पर अब बात की जाए किंग्स इलेवन की, जब इस टारगेट को ये चेस करना है तो इन्होंने इसको आसानी से चेस कर लिया। इनकी ओर से जगमीत और विकास को ओपन के लिए भेजा गया, दोनों ही यहाँ पे बिना कुछ खास किए आउट हो जाते हैं, दो और एक रन बना के। वन डाउन यहाँ पे विभोर यादव आते हैं, ये भी छः गेंदों पे छः। सिमरजीत सिंह ने दोस्तों यहाँ पे तेरह गेंदों पे नौ रन बनाए, कुलदीप लाल बिना खाता खोले आउट हो गए। जसविंदर सिंह ने सत्रह गेंदों पे छब्बीस रन बनाए, मंजीत ने आठ पे नौ, जयपाल ने सात पे चार और जगीत जगजीत ने यहाँ पर खाता नहीं खोला। तो इनके जो मेन और इंपॉर्टेंट बैट्समैन है वो जगमीत रहेंगे, विकास कुमार, विभोर यादव, सिमरन जिंसी, कुलदीप लाल। तो इनकी ओर से ये पांच इनके जो है वो मेन और इंपॉर्टेंट बैट्समैन हो सकते हैं। वहीं पर अगर बात की जाए ब्रेस्का की गेंदबाजी की तो इनकी ओर से फ़हीम नज़ीर इनके विकेट टेकर बॉलर है, हर एक मैच में विकेट निकालते हैं। इस मैच में भी दो ओवर के अंदर दो विकेट निकाले, एक ओवर मेडन किया। हसन अली को विकेट मिला, रुखसर अहमद काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, इनको विकेट मिला और गुलाम फरीद ने भी यहाँ पे एक विकेट निकाला। तो ये चार जो है वो इनके मेन बॉलर रहेंगे। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा दबा लेना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन, कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं आपकी ओर, जहाँ पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो बात की जाए कीपर की, तो यहाँ पर आपको दो विकेट कीपर देखने को मिलेंगे। इन दोनों विकेट कीपर की खास बात यह है कि दोनों ही अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी करते हैं, दोनों ही यहाँ पे ओपन करने आते हैं। तो अभी के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे दोनों ही विकेट कीपर के साथ जाऊँगा। आप देखेंगे कि विकास कुमार को काफ़ी कम लोगों ने पिक करके रखा है। आप चाहो तो आप भी इनको अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन इनका जो कम सिलेक्शन है वही आपको जिताएगा। अगर ये अच्छा परफॉर्म करते हैं तो ये आपको जिताएंगे, अगर ये बेकार परफॉर्म करते हैं तो ये आपको हराएंगे। लेकिन अभी के लिए यहाँ पर मैं दोस्तों दोनों ही विकेट कीपर्स को पिक करके चलूँगा। बैटिंग की बात की जाए, विभोर यादव को पिक करेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराते हैं। शाहरुख नवाज को पिक करेंगे, बैटिंग काफ़ी अच्छी करते हैं और यहाँ पे एस सिंह को पिक करेंगे। इसके अलावा यहाँ से और कोई बैट्समैन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जिसके साथ आप लोग यहाँ पे जा सको। तो यहाँ पर जो आपके लिए तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो यहाँ पे दोस्तों V Yadav, S Nawaz, S Singh रहेंगे, तो मैं इनको ही प्रेफर करूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन से फ़हीम नज़ीर इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग करते हैं। कुलदीप लाल इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जगमीत सिंह जिन्होंने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है बैटिंग से, मतलब बॉलिंग से तीन विकेट निकाले, तो इनको ट्राई करेंगे। बाकी यहाँ से जी फरीद एक अच्छे खासे ऑलराउंडर है, आप इनको ट्राई कर सकते हो, अली नोमान को ले सकते हो। लेकिन अभी के लिए जो तीन मेन ऑलराउंडर है मैं इन्हीं के साथ जाऊँगा। बॉलिंग की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए जयपाल सिंह, इनको इस मैच के बाद बॉलिंग नहीं दी जा रही है, मुझे नहीं समझ आ रहा है क्यों। तो अभी के लिए यहाँ पर मैं रुखसार अहमद को पिक करूँगा, एच अली को पिक करूँगा और आपके पास नो क्रेडिट है जहाँ पे आप एक प्लेयर ट्राई कर सकते हो, या तो आप अब्दुल्ला को ले लेना या फिर आप जयपाल को लेना। अगर अब्दुल्ला खेलेंगे तो मैं डेफिनेटली अब्दुल्ला को अपनी टीम में पिक करके जाऊंगा, क्योंकि ये कंफर्म दो ओवर की बॉलिंग करेंगे, जबकि जयपाल के यहाँ पे कोई भी भरोसा नहीं कि इनको बॉलिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी। अभी के लिए तो हम इनको ही पिक करते हैं क्योंकि हमारे पास और कोई ऑप्शन यहाँ पर जो है वो मौजूद नहीं है। तो हमारी दोस्तों टीम जो है वो रेडी हो गई है। पाँच प्लेयर जिन्ना ब्रेस्का के लिए हैं, छः प्लेयर किंग्स इलेवन के लिए हैं। कॉम्बिनेशन की बात की जाए, दो wicket keeper, three batsman, three allrounder, three bowler का कॉम्बिनेशन तैयार किया है।
कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाए, तो मेरे हिसाब से कैप्टन नज़ीर रहेंगे, वाइस कैप्टन आप केलाल को बना सकते हैं, लेकिन मेरे वाइस कैप्टन विभोर यादव रहेंगे जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। एक इंपॉर्टेंट मैच है तो इनके ऊपर टीम काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करेगी कि ये अच्छा परफॉर्म करें। तो मेरी दोस्तों टीम जो है वो रेडी हो गई है, इसको सेव करते हुए एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। सेम टीम के साथ स्मॉल लीग ज्वाइन करना है, सेम टीम के साथ ही आपको ग्रैंड लीग ज्वाइन करना है। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आप इन्वेस्ट करें वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद। या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो लाइक कर दें, चैनल पे पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलेंगे आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।